बिना मशीन, बिना साचा एक कप चावल के आटे से बनाएँगे बाज़ार जैसे फिंगर पापड़ जो बच्चों को बहुत भाता है, बिल्कुल आसान तरीके से बनता है। हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का RC masala kitchen में स्वागत है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने लिया है एक मिक्सिंग बाउल, उसमें एक कटोरी हम चावल का आटा ऐड करेंगे। चावल के आटे को हम छान करके लेंगे। जिस कटोरी से हमने चावल का आटा लिया है उसी कटोरी से आधा कटोरी हम पानी लेंगे। अब इसमें वन फोर्थ चम्मच हम नमक ऐड करेंगे, वन फोर्थ चम्मच बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। बेकिंग सोडा की जगह पर आप खाड़ पापड़ भी ले सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए मिक्स हो चुका है। अब हम एक दो चम्मच पानी चावल के आटे में डालेंगे और इसको मिक्स करते जाएँगे। पूरे चावल के आटे में एक साथ पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और इसको मिक्स करते जाएँगे। तो देखिए हमने पूरा एक आधा कटोरी पानी का इस्तेमाल कर लिया है। अब इसको हम मिक्स कर देंगे और अच्छे से हाथ से इसको मैश करते हुए एक इसका डो तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरह का हमें सख्त डो तैयार कर लेना है। तो ये डो तैयार हो चुका है। अब इसमें से हम थोड़ा-थोड़ा आटा लेंगे और इसको बॉल की तरह बिल्कुल बना लेंगे। तो देखिए ये बिल्कुल बॉल की तरह बन गया है। अब इसको हम हथेली पर रखेंगे और हथेली पर रख करके इसको प्रेस कर लेंगे, थोड़ा सा दबा के चपटा कर लेंगे और इसके बीच में होल कर देंगे इस तरह से। तो देखिए इसी तरह से सारे आटे से हम बना लेंगे। तो देखिए हमने सभी आटे से बना लिया है। अब हमने गैस पे रख दिया है पानी गर्म होने के लिए। पानी में उबाल आ चुका है। अब जो हमने बनाया है गोली वो एक एक को डाल देंगे इसमें और मीडियम फ्लेम पर इसको हम 10 मिनट तक बॉयल होने देंगे। तो देखिए हमने सभी को डाल दिया है। अब इसको कवर कर देंगे। कवर करके इसको हम 10 मिनट पकने देंगे। तो 10 मिनट हो चुका है। देखिए ये हमारा अच्छे से पक चुका है। अब इसको हम निकाल लेंगे और निकाल करके एक छन्नी में इसे रखेंगे, जिससे क्या होगा कि जितना भी इसमें एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा। तो सभी को छन्नी में से हम एक प्लेट में रख देंगे और इसको अच्छे से फैला देंगे। हम इसको गर्म कुछ भी नहीं करेंगे। जब ये थोड़ा हल्का सा बिल्कुल गर्म बचेगा तब इसको हम छोटे-छोटे पीसेज में तोड़ लेंगे। देखिए बहुत आराम से टूट जाता है। तो इस तरह से हम छोटे-छोटे टुकड़े में तोड़ लेंगे। तो हमने इसे तोड़ लिया है। अब मैसर की सहायता से इसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। तो देखिए ये हमारा बिल्कुल आसानी से मैश हो जाता है। तो ये मैश हो चुका है। अब थोड़ा सा इसको हम स्मूथ बनाने के लिए इस तरह से एक गिलास लेंगे और उससे हम थोड़ा सा मैश कर लेंगे। तो ये बिल्कुल स्मूथ सा हो जाता है और बिल्कुल आराम से बन जाता है। तो देखिए ये कितना मुलायम और कितना नरम बन गया है। तो इसी तरह का आटा हमें तैयार करना है। तो ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो इस तरह से देखिए इतना सख्त और कड़ा चाहिए हमें। अब इस आटे का हम दो भाग करेंगे और एक लोई को हम लेंगे और सरफेस पर इसे रखेंगे और रख करके इसे हम बेलेंगे।
तो अगर बेलने में प्रॉब्लम हो तो आप चावल का आटा लगा सकते हैं। और इस तरह से हम दोनों तरफ़ से इसको थोड़ा सा फैलाते हुए बेलेंगे, बहुत आराम से बेल जाता है। तो देखिए एक बड़ी सी और पतली सी हमें रोटी बनाना है। तो देखिए इस तरह से इतना पतला हमें बनाना है। तो ये चारों तरफ़ से कटा फटा है। अब इसको हम चाकू से काट करके सेप दे लेंगे और जो काटने के बाद आटा निकल रहा है, देखिए कितना मुलायम है, इसको हम बाद में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको हम चारों तरफ़ से काट लेंगे और काट करके इसको चौकोर शेप में कर लेंगे। तो देखिए डिज़ाइन बनाने के लिए हमारे पास ये विस्कर था गोले साइज़ का, तो इसको हमने लिया है। आपके पास कुछ भी हो तो आप उसको ले सकते हैं। अब इसको हम बीच से दो भाग इस तरह से काट लेंगे और इसको लेंगे और विस्कर को लगाएँगे इस पर और देखिए इसको हम लपेटेंगे इसके ऊपर। तो जितना लपेटने पर आएगा बस उतना ही हमें लेना है। देखिए लपेटने पर जितना एक्स्ट्रा होगा हम इसको चाकू की मदद से काट देंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसे काट लेंगे। तो देखिए लपेटने पर बिल्कुल इतना ही आ रहा है, हमको ज़्यादा नहीं लपेटना है, बस एक बार लपेटना है कि दोनों कोने आराम से एक दूसरे में टच हो जाएँ। अब देखिए इसके ऊपर हम पानी लगा देंगे और पानी लगा करके इसको अच्छे से चिपका लेंगे। पानी लगाने से क्या होगा कि बहुत अच्छे से आराम से चिपक जाएगा, ये सूखने के बाद भी नहीं खुलेगा। अब इसको हम प्रेस कर लेंगे, प्रेस करके अच्छे से चिपका देंगे। तो देखिए ये हमारा बहुत आराम से चिपक गया है। अब थोड़ा सा विस्कर को हम घुमा लेंगे और घुमा कर इसको आराम से निकाल लेंगे। तो देखिए ये हमारा चावल से कितना अच्छा फिंगर पापड़ बन करके तैयार हो चुका है। तो इसी तरह हम सारे पापड़ को बना लेंगे। तो चलिए अब सुखाने के बाद मिलते हैं। तो देखिए दिन भर धूप में रखने के बाद ये सूख गया है और कितना अच्छा बना हुआ है। तो चलिए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो हमने गैस पे आयल रख दिया है, आयल गर्म हो चुका है। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसमें हम पापड़ को डाल देंगे और इसको अलटते पलटते हुए फ्राई करेंगे। तो देखिए ये कितना अच्छे से फ्राई हो गया है, अपने साइज़ से बिल्कुल दुगुना हो गया है। अब थोड़ा सा किनारे पे हम इसको टेढ़ा कर देंगे जिससे एक्स्ट्रा ऑयल इसमें से निकल जाएगा और इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए ये हमारा पापड़ आराम से तला चुका है और कितना अच्छा बना हुआ है। तो दोस्तों इसको देखकर कोई भी नहीं कह सकता है कि आपने इसे घर पर बनाया है। तो देखिए झटपट से कितने आसानी से ये घर पर बन के तैयार हो गया है। और देखिए ये दिखाते हैं कि कितना ये कुरकुरा बना हुआ है। तो देखिए ये कितना कुरकुरा बना हुआ है। तो दोस्तों ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ।